नमस्कार दोस्तों, मैं सागर कुमार आपका स्वागत करता हूं सेंसिबल के इस नए हिंदी डेली मार्केट एनालिसिस वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं हमारा मार्केट एनालिसिस। सबसे पहले देखेंगे जो कल एनालिसिस किया था कैसा टर्नआउट हुआ है, बात करेंगे आगे मार्केट किस तरह का हो सकता है, एक्सपायरी है तो एक्सपायरी के लेवल्स भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों कल मैंने आपसे एक सिंपल सी बात कही थी कि बस ये जो ट्रेंड लाइन है अब हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, ये ट्रेंड लाइन को आपको ध्यान में रख के चलना है। मैंने एनालिसिस में भी ये चीज़ इंक्लूड कर दी थी जो हम यहाँ पर लिखते हैं इस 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 शीट पर। तो मैंने कहा था बॉस ये ट्रेंड लाइन अगर ब्रेक करती है तो आप स्ट्रिक्टली अपने लॉन्ग से एग्जिट कर जाएंगे हम लोग, क्योंकि देखिए जब भी मार्केट एक ब्रेकआउट स्टेज पर होता है ना, तो मैंने पिछली बार भी आपको एक, एक ये चीज़ बोली थी कि ब्रेकआउट के फेल होने के चांसेस सबसे ज़्यादा ब्रेकआउट होते वक्त पर होते हैं, जब होने की स्टेज पर होता है मार्केट या जब मार्केट तुरंत ब्रेकआउट दिया होता है उस समय पर ब्रेकआउट के फेल होने के सबसे ज़्यादा चांसेस दिखाई देते हैं। तो क्या यहाँ पर अभी ब्रेकआउट फेल हो गया है, वो हमारा डिस्कशन होना चाहिए कि अब हमें कल के दिन किस तरह से ट्रेड करना चाहिए। ठीक है, तो अभी अगर मार्केट देखेंगे तो पूरी तरह अभी आ, मतलब ऐसा मैं नहीं कहूँगा कि आ, अगर आप Nifty देखेंगे तो Nifty की हालत थोड़ी सी बुरी है BANKNIFTY से। ठीक है, अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो <clears throat> यहाँ पर जो हमने आपको ध्यान होगा, हमने पैनिक जो आ, जो पैनिक से, सेलिंग लेवल है वो हमने बताया था कि बस 18,000 जो ये जो लो है, 18,000 का जो लो है, ये मार्केट में एक पैनिक से, यहाँ पर पैनिक सेलिंग हो सकती है। तो जब तक कि मार्केट भी इसके नीचे नहीं जाएगा तब तक मैं थोड़ा सा अभी आ, रुका हुआ हूँ। मैं यहाँ पर कॉल सेल कर सकता हूँ, परंतु आप कहेंगे कि मैं पुट बाय करूँ या मैं फ्यूचर्स में आ, फ्यूचर्स में सेलिंग करूँ, तो वो मैं अभी नहीं कर पाऊँगा। तो आप समझ गए होंगे मेरे कहने का मतलब कि यहाँ से मे भी अभी मार्केट एक थोड़ा सा साइडवेज मोमेंटम कर सकता है इस तरह का कल के दिन, because एक वेंसडे के दिन इतना अच्छा आपको ट्रेंडिंग मार्केट मिला, यहाँ से फिर से एक बड़े ट्रेंडिंग मार्केट की थोड़ी सी हमें आशंका कम रखनी चाहिए। ठीक है, दूसरी बात, चूंकि अभी एक नेगेटिव मोमेंटम यहाँ पर हो गया, एक बहुत इंटरेस्टिंग बात है यहाँ पर देखेंगे आप कि जब मार्केट इस जगह से इस जगह से ऊपर चलना शुरू हुआ था तो किसी भी जगह पर मार्केट ने पिछले दिन के लो के नीचे क्लोज नहीं दिया था। आप अगर यहाँ पर देखेंगे तो पिछले दिन के ये लो है पिछले दिन का, यहाँ पर क्लोजिंग हुआ, फिर ये लो यहाँ पर क्लोजिंग हुआ, ये लो फिर ऊपर क्लोजिंग हुआ, लो फिर ऊपर क्लोजिंग हुआ। मार्केट ने पिछले दिन का लो तो क्रॉस किया पर उसके नीचे क्लोजिंग नहीं दिया। ये पहला ऐसा दिन है, ये पहला दिन है जहां पर मतलब इतने दिनों में ये पहला दिन है जहां पर मार्केट ने पिछले दिन के लो के नीचे यहां पर क्लोजिंग दिया। ठीक है, तो ये भी थोड़ा सा मार्केट के लिए नेगेटिव और हो जाता है। अब यहाँ पर हमें कल एक्सपायरी है तो किस तरह से ट्रेड करना है वो देख लेते हैं। ठीक है, तो देखिए सबसे पहला आप ये ये बात ध्यान में रखिएगा कि अगर मार्केट किसी भी हाल में किसी भी आ, किसी भी समय अगर ये 18,120 इस जोन में कहीं भी पहुंचता है, ठीक है, 18,120 वाले जो जोन है, 100 से लेकर 120 वाला जो जोन है, ये जो जोन है इसके अंदर मार्केट अगर कहीं भी पहुंचेगा ना, मार्केट मान लीजिए गैप ओपन हुआ यहाँ पर पहुंच रहा है, तो यहाँ पर पहला उसको सेलिंग देखने को मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पर अगर मार्केट सिंपल सा है कि बॉस अगर मार्केट गैप ओपन हो तो ये जो 18,000 का जो लेवल है ये एक सपोर्ट की तरह दिया जा, देखा जा सकता है और 18,120 का जो ये जो जोन है ये रेजिस्टेंस की तरह मार्केट में देखा जा सकता है, ठीक है, ऐसा हो सकता है। परंतु मार्केट में सेलिंग और ज़्यादा कब होगी, जब मार्केट फ्लैट ओपन होगा। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है, मार्केट क्रॉस करता है, फिर मार्केट में और ज़्यादा आपको सेलिंग देखने को मार्केट में मिल सकती है। तो उसमें भी मैं यही कहूँगा कि यहाँ वहाँ पर भी आप अपने जो आ, मतलब सेलिंग एटलीस्ट मुझे लगता है कि फिर ये नाइन फिफ्टी के लेवल तक, नाइन सेवेंटी, नाइन फिफ्टी के लेवल तक आपको सेलिंग मार्केट में देखने को मिल सकती है, ठीक है। आ, अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है तो ठीक है, फिर ऑलमोस्ट एक हंड्रेड पॉइंट्स का आपको मूवमेंट देखने को मिल सकता है, ठीक है। अब लेकिन बात आपको ये भी ध्यान रखनी पड़ेगी कि अगर जिन लोगों ने यहाँ से सेलिंग मार्केट में किया है वो फ्लैट ओपन होते अगर मार्केट नीचे जाता है तो इनको कोई, इन्होंने अभी भी कोई प्रॉफिट बुक नहीं करा है। हमेशा ये देख के चलिए कि आपके साथ कौन सा पार्टिसिपेंट्स हैं, कौन से पार्टिसिपेंट्स ऐड हो रहे हैं, ठीक है, और जो पुराने पार्टिसिपेंट्स हैं वो कब मार्केट से निकलेंगे, ठीक है। ये चीज़ें आपको थोड़ा सा मार्केट में समझना पड़ेगा, क्योंकि उसी, उसी वजह से, उसी वजह से सिंपल ये इसी वजह से ही मार्केट में ये मोमेंटम होते हैं, अपसाइड गया डाउन साइड हुआ, ठीक है, डाउन साइड के बाद यहाँ से अपसाइड मोमेंटम इसी, इसी वजह से होते हैं कि बॉस ये जो पार्टिसिपेंट्स हैं, ठीक है, ये कब निकलेंगे मार्केट में, जब मार्केट में अभी भी देखिए अगर जो व्यक्ति ट्रेल करके चल रहा होगा उसने अपना यहाँ पर मान लीजिए या यहाँ कहीं पे मान लीजिए शॉर्ट किया होगा, ठीक है, यहाँ पर उसने ट्रेल कर दिया अपना स्टॉप लॉस, ठीक है, फिर उसके बाद उसने देखा कि एक नेक्स्ट स्विंग कब बना, ये वाला स्विंग बना एक यहाँ पर, तो ऑलमोस्ट यहाँ कहीं पे मार्केट में उन्होंने ट्रेल किया होगा। तो यहाँ पर अगर मार्केट जाएगा तो सबसे पहला कि यहाँ पर फ्रेश सेलर्स ऐड होंगे, क्योंकि जिन लोगों ने आज का रैली मिस कर दिया है, जिन लोगों ने ये मोमेंटम मिस कर दिया है, वो लोग यहाँ पर फिर से एंटर करने की कोशिश करेंगे, तो इस वजह से मार्केट नीचे जाएगा, ठीक है। तो अभी के लिए तो हमें ये समझ में आ रहा है कि हमें बाइंग किसी तरह भी नहीं करनी है, क्योंकि अगर मार्केट गैप अप भी ओपन होगा तो भी मार्केट सेलिंग के लिए आ सकता है, फ्लैट होगा तो, तो सेलिंग के लिए जाएगा ही जाएगा। तो यहाँ पर मैं कॉल सेल करना कल के दिन ज़्यादा प्रेफर करूँगा, ठीक है। और चूँकि इतना बड़ा अराउंड कितने पॉइंट, 200 पॉइंट्स का तो मोमेंटम मार्केट में हो चुका है, तो मैं फिर से आपको नहीं कहूँगा कि फिर से 200 पॉइंट का मोमेंटम के लिए आप मार्केट में कल भी जाएँ, ठीक है। तो अगर मार्केट मान लीजिए सेकेंड हाफ में कुछ मोमेंटम होता तो वहाँ आप कैप्चर कर सकते हो, परंतु वही है कि ज़्यादा बड़े मोमेंटम एक्सपेक्ट मत करिएगा मार्केट से, तो इसलिए मैं कॉल सेल की तरफ ज़्यादा इंक्लाइंड हो रहा हूँ। सिमिलरली आप BANKNIFTY में भी अगर बात करेंगे तो BANKNIFTY में भी यहाँ से इंपॉर्टेंट हमारे लिए ये जोन हो जाता है 43,200 का, ठीक है। ये 43,200 वाला ये जो जोन है ये इंपॉर्टेंट हमारे लिए हो जाता है। निचले स्तर पर 42,900 का जोन, ठीक है, ये मार्केट में हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर मार्केट मान लीजिए फ्लैट ओपन होता है, इसको क्रॉस करता है इस लेवल को 42,900 को, फिर हमें मार्केट में और सेलिंग देखने को मिल सकती है, ठीक है। फिर 700 600 तक मार्केट मुझे लगता है कि ईजिली पहुंच सकता है, ठीक है।
तो इस तरह का मार्केट मोमेंटम हो सकता है। यहाँ पर भी अगर मार्केट गैप ओपन होगा तो यहाँ पर जाते ही सबसे पहले उसको सेलिंग देखने को मिलेगी। ब्रेकआउट अपसाइड पर केवल एक ही केस में हो सकता है, अगर मार्केट गैप ओपन हो, ठीक है, यहाँ पर थोड़ा टाइम बिताए, फिर अपसाइड पर मोमेंटम करे, ठीक है, तो यहाँ से फिर ये जो स्टॉप लॉसेज हैं फिर ये कटना शुरू होंगे तो मार्केट में एक बुलिश मोमेंटम हो सकता है। सेम Nifty में भी, ठीक है। गैप डाउन अगर मार्केट में मोमेंटम हो जाता है, यहाँ पर मान लीजिए मान लीजिए मार्केट गैप डाउन ओपन हो गया, तो थोड़ा सा आपको फिर price action देखना पड़ेगा कि बॉस यहाँ पर मार्केट में पहले प्रॉफिट बुकिंग आ रही है या फिर और सेलिंग होकर फिर प्रॉफिट बुकिंग आ रही है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा मार्केट में किस तरह से मार्केट price action बना रहा है, ठीक है। अगर मार्केट अपसाइड पर जाता है तो पहला आपको सेलिंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पर देखनी पड़ेगी नियर फोर्टी टू नाइन हंड्रेड, ठीक है, यहाँ पर मार्केट सेलिंग के लिए आ सकता है, ठीक है। <clears throat> और फिर उसके बाद अगर मार्केट मान लीजिए नीचे जाता है तो फिर आपको बुलिश price action देखना पड़ेगा, वहाँ पर आप बाइंग कर सकते हैं टिल दिस पर्टिकुलर लेवल, ये आपके लिए टारगेट हो सकता है, ठीक है। तो इस तरह से अपने ट्रेड थोड़े से प्लान करने पड़ेंगे आपको। फ्लैट गैप अप के केस में कॉल सेलिंग अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है, वहीं अगर मार्केट गैप डाउन ओपन हो जाता है तो, तो फिर price action देखना पड़ेगा आपको, ठीक है। Nifty nifty में अगर ऑप्शन चेन देखेंगे तो कल हमने ये भी बात की थी कि 18,200 जो है ना, ये थोड़ा सा संकोच क्रिएट कर रहा है मन में कि बस यहाँ से अभी कॉल नहीं गए हैं, ठीक है, क्योंकि <clears throat> हमने कहा था कि बस यहाँ पर ये तब जाएंगे जब मार्केट थोड़ा सा कंसोलिडेट करके अपसाइड पर मोमेंटम करेगा, ठीक है। जब भी मार्केट देखिए अपसाइड पर मोमेंटम इसने करना होगा ना, तो यहाँ पर क्या है कि फ्लैट ओपन होगा, फिर अपसाइड ये थोड़ा सा टाइम पास करेगा, फिर अपसाइड में मोमेंटम करेगा, ठीक है। तो इस तरह से मोमेंटम होते हैं। तुरंत अगर मार्केट सेलिंग के लिए आ जा रहा है एक अच्छे स्ट्रक्चर के बाद तो, तो वो ब्रेकआउट फेलियर के हिसाब से आप देख सकते हैं उसको। यहाँ पर BANKNIFTY में forty three thousand five hundred strong resistance है। FII ने भी <laughs> जो पलटी मारी, ठीक है, यहाँ पर कॉल बाय किए थे, ठीक है, आज यहाँ पर कॉल सेल कर दिए और पुट्स यहाँ पर बाय हो गए, ठीक है। फ्यूचर्स में अच्छा खासा क्वांटिटी सेल हुआ है और अब यहाँ पर आप देखेंगे ना कि इंडेक्स फ्यूचर जो OI है वो नेगेटिव में चलने लगा है, मतलब वो नेट शॉर्ट है FII, ठीक है। यहाँ से आप कुछ तीन चार दिन से देखेंगे, बीच में पॉजिटिव हुआ भी था, मैंने बीच आ, कुछ दिन पहले जिक्र भी किया था इस चीज़ का। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि नेगेटिव होना शुरू हुआ, फिर पॉजिटिव हुआ, फिर वापस यहाँ पर नेगेटिव हो रहा है और अब बड़े बड़े नंबर्स यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो ये थोड़ा सा चिंता का विषय लग रहा है। कुल मिला के अगर मैं कल के लिए बात कहूँ तो कॉल सेलिंग थोड़ा सा ज़्यादा मैं इंक्लाइंड हो रहा हूँ, ठीक है। अगर मार्केट आज का लो भी ब्रेक करता है तो आपको फिर से डाउन साइड और देखने को मिल सकता है, परंतु जब तक मार्केट लो ना ब्रेक करे तब तक एग्रेसिव ट्रेड मत करिए मार्केट में, ठीक है। और जैसा मैंने आपको बताया चार्ट डिस्कशन के हिसाब से आप एक्सपायरी में प्लान कर सकते हैं अपना ट्रेड, ठीक है। dollar अगर देखेंगे तो dollar देखिए कहीं पे मूवमेंट नहीं कर रहा है। यहाँ पर यूजुअली ऐसा होना चाहिए था कि मार्केट चूँकि नेगेटिव गया है तो यहाँ से एक अपसाइड मोमेंटम आना चाहिए था, परंतु यहाँ पर भी कोई मोमेंटम नहीं आया, ठीक है। थोड़ा सा स्ट्रेंज है ये। आ, ये चूँकि फिर फिर से ये साइडवेज में ही है। अगर मैं केवल देखिए अभी मैं यहाँ से कोई डिडक्शन हम लेके नहीं चलेंगे, अरे नहीं यहाँ मोमेंट नहीं हुआ तो मतलब अपसाइड आएगा, ऐसा नहीं करना। आ, मैं आपको बस एक बता रहा हूँ कि ऐसा कुछ कुछ हमें होता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर यहाँ पर के ट्रेड की अगर बात करी जाए कि यहाँ पर भी मैं नॉन डायरेक्शनली भी प्लान करना पसंद करूँगा, डायरेक्शनल तो अभी भी किसी तरह का यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है। तो हम देखते हैं कि यहाँ पर किस तरह से मार्केट टर्न आउट होता है, कि यहाँ से आ, क्या मार्केट एक पॉज साइडवेज कैंडल बना के फिर अपसाइड मोमेंटम कर रहा है, या मार्केट मान लीजिए पॉज करता है एक दिन के लिए फिर मार्केट इस तरह से मोमेंटम कर जाता है, ठीक है। तो और आपको आगे आने वाले आगे आने वाले दिनों में ठीक ठाक ट्रेड देखने को मिल सकते हैं। आ, देखते हैं किस तरह का यहाँ पर मार्केट मोमेंटम करता है, ठीक है। अभी तो किसी भी तरह का कहना ना कहना बात गलत हो जाएगी, क्योंकि जिस जगह पर अभी है तो मैं चाहता हूँ कि अगर मार्केट नीचे साइड पे आना चाह रहा है ना, तो ये जो स्विंग लो है इसके नीचे एक और ऐसी क्लोजिंग दे दे, चाहे कल कल एक ऐसा करके फिर इस तरह का मार्केट मोमेंटम करे, तो फिर मार्केट में आप हम एग्रेसिवली सेल मार्केट में कर सकते हैं, ठीक है, अच्छे खासे टारगेट्स के लिए। फिर मार्केट ये स्विंग को ईजिली तोड़ के निकल जाएगा, इस इस स्विंग के नीचे एक और आपको लो देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो ये था मेरा Nifty, BANKNIFTY और dollar का एनालिसिस है। होप आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करिए और सेंसिबल के हिंदी चैनल को करिए सब्सक्राइब, और इसी के साथ हमेशा की तरह अपना कैपिटल बचा के ट्रेड करो, स्टॉप स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करो, हेज के साथ ट्रेड करो। Have a safe and happy trading with Sensibull. Bye.